सो, अगर आपने कभी YouTube mention का नाम सुना है लेकिन आपको पता नहीं है कि YouTube mention क्या है, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है और इसको इस्तेमाल करने का क्या फ़ायदा है, सो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि YouTube mention आखिर है क्या, इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हो और इसको इस्तेमाल करने का क्या फ़ायदा है। HELLO DOSTO, मैं हूं अमजद और स्वागत है आपका हमारे आज के इस नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe करके नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। सो अब मैं आपको बताता हूँ कि YouTube mention आखिर है क्या, इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हो और इसको इस्तेमाल करने का क्या फ़ायदा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि YouTube mention आखिर है क्या। YouTube mention की बहुत ही अच्छा फीचर है जिससे आप किसी को भी अपने YouTube channel पर मेंशन कर सकते हो। आपने बहुत सारे यूट्यूबर के चैनल के टाइटल में देखा होगा, यूट्यूब वीडियो के टाइटल में उसमें ब्लू कलर का लिखा हुआ रहता है, एट रेट लिखाने के बाद ब्लू ब्लू रहता है। किसी भी यूट्यूबर का नाम आपने देखा होगा बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर, सो उसको ही मेंशन बोला जाता है। जैसे आप अगर अपना वीडियो अपलोड कर रहे हैं, वहाँ पे टाइटल में आपको एट रेट लिख देना है। एट रेट लिखने के बाद जिस भी चैनल को आप मेंशन करना चाहते हैं उसका नाम लिख देना है। जैसे अगर आप मुझे मेंशन करना चाहते हैं तो एट रेट लिखने के बाद Telling Tech लिख देंगे तो मेरा चैनल जो है उसमें मेंशन हो जाएगा आपके वीडियो में। सो मुझे नोटिफिकेशन आ जाएगा जैसे ही आप उस वीडियो को पब्लिश करेंगे। सो मैं उस वीडियो को देख पाऊँगा, उस वीडियो को वॉच कर पाऊँगा और मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके पास भी आपकी वीडियो को जो सजेस्ट किया जाएगा। सो अब मैं आपको बताता हूं कि आप कहां कहां पर मेंशन कर सकते हो। सबसे पहले आपने बहुत सारे यूट्यूबर के टाइटल में देखा होगा, टाइटल में मेंशन किया हुआ रहता है। सो आप टाइटल में मेंशन कर सकते हो। दूसरा आप डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर सकते हो। तीसरा आप कम्युनिटी पोस्ट में मेंशन कर सकते हो और चौथा आप स्टोरी टैब में मेंशन कर सकते हो। और अगर आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स नहीं हैं तो इस फीचर का फ़ायदा आप नहीं उठा सकते हो। जिसके चैनल पर 1000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स है वही किसी को भी मेंशन कर सकते हैं। सो आपको सबसे पहले 1000 सब्सक्राइबर्स होना चाहिए, उसके बाद ही आप किसी को भी मेंशन कर सकते हो। सो मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो से कुछ जानने को सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, चैनल को Subscribe करके नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।